हिजबुल्ला हमास ने अब एक बड़ी कसम खाई है किस तरह से इसरेल को निस्त नाबूत करना है खतम करना है इस बात की कसम अब इन दूनू संगठनूने खाली है और अपनी तरफ से ऐलान कर दिया है कि अब बहुत जादा दिन इसरेल अपनी मनमानी नहीं कर सकेगा इसी प तो एक तरह से कह लिए जीए कि एक खबर आई है कि उसमें बकाईदा कसम खाई गई है कि अब इसराइल को मनमानी नहीं करने देंगे इसराइल अब वो नहीं कर पाएगा वो नगसंगार नहीं कर पाएगा उसे हम खत्म कर देंगे इसके पीची का क्या है सच देखे पूरे कि अरब देशों में जो है मस्जिद में जो कुछ हा था उसकी बरसी को लेगर प्रोटेस्ट हो रहा है प्रदर्शन हो रहे हैं ऐसे हैं इसके हिसला भाण व्हुती जो लड़ागे एकजुट हुए है और उनकी तरफ से कहा गया है कि फिलस्तिन पर जो हमले हुए या गजा पर जो हमले हुए इसराइल के अब उसका बदला लिया जाएगा और इसराइल पर सबसे बड़ा अटैक किया जाएगा तो देखिए अ तो एरफोर्स बेस पर जबरदस्त हमले हुए, कई जगह बताया जा रहा है कि 10 जगह रॉकेट उनसे हमले हुए, तो कुल्प मिला के देखिए और उसके तुरंद फौरंद बाद इसराइल की जो एरफोर्स थी, उसने लिबनान में तीन जगह एर स्ट्राइक करी और जहां प जगह फिए में हुटी की तरफ से भी बड़ा बयान आया है, हुटी के जो चीफ हैं, अब्दुल मलिक अल-हुटी इन्हों ने कहा है कि भई, फिलिस्तीनियों पर जो हमले हुए हैं, हम इंका बदला लेंगे और हुटी के संगटन है उसने अपील की है कि आप हमारा साथ द इसरेयल के उपर तुरंथ हमला हो लेकिन इरान चुकी आप जैसे हमने पहले चर्चा की थी कि इरान जो हमला नहीं चाहरा है वो इस बात को लेके चाहता है कि पूरी तयारी हो जाए और उसके बाद हमला करना भी है तो मतलब यह हो कि किसी तरह से ऐसा ना हो कि वार चुरू है और यह ऐसा बताया जा रहा है कि आने वाले वक्त में यह एक बड़ी रंडीती का हिस्ता भी है कि इरान भले सीधा हमला ना करें लेकिन जो प्रोक्सी है चाहे वो हुती हो हो हमास हो यह इसरेयल को चारो तरफ से घेर के हमेशा उलजाय रखें इससे जो है इसरेयल को कि अंदर से ही आवाजे उठने लग गई है कि यह क्या हो रहा है क्या जंग खतम होगी नहीं होगी अंदर से ही इसरेयल के उठने लंबे समय तक जब आप कोई भी देश एक वार वाली सिच्वेशन में रहता है तो उसमें फिर कई सारी चुनातिया होती है वो चाहे लोगों की सुरक्षा की पूरी तैयारी करनी है तो यह तो निष्चेत रूप से तैह है कि एक बहुत बड़ा एकनोमिक सेट्बैक यह इसरेयल के लिए है इसमें कोई दो राय नहीं है और दूसरी तरफ लगातार आपको अपड़ेट भी रहना है हाथियार भी हमेशा जब चाहिए अज़मना समहाल रखा है इस पूरे कैसे इसरेयल और अमेरिका को काउंटर करना है, यह फाक्सी में धटकिया जब ने वोन तैक्ति होता है, तो दम् делать लिए हमले का शुर्वे टार्फ तेकत मास्ट मुसाज जैसे अभी काम कर रहा है कि जहां पे हिजबुला के कमांडर की लोकेशन मिलती है वहां पे स्ट्राइक हो जाती है या जहां से रॉकेट फायर हो रहे है वहां पे स्ट्राइक हो जाती है लेकिन एक फुल फ्लेजट वार का रूप फिलाल यह नहीं है तो जब तक एर कि शदतान इसमें खुल के सामने नहीं आता टब तक यह दिखिए वार तो नहीं होगा लेकिन वार नहीं भी हो गा लेकिन उसके बाद भी लगातार इज्रेल पे जो है वो रॉकेटर हो रहे हैं राट जबर्दस्त हमले हो रहे हैं दूसरी तरह इस्टिवेशन है। जितने ए नहीं प्रॉक्सी वर्सेज इसरेल की जो लड़ाई है वो दिन पर दिन खराब होती जा रही है आवाम चाहे कहीं की हो चाहे वो गज़ा की आवाम हो या फिर इसरेल की आवाम हो या किसी और जगा की आवाम हो लेबनौन के आगर सीमा वर्ती शत्रू की बात की जाए वहां की सबी परिशान है लेकिन इस तरह के हालाँ से तो ये बिल्कूल नहीं लगता है कि इस तरह की जो लड़ाई है या इस तरह के जो हमले हैं अभी आने वाले दिनों में रुपते नजर आ रहे हैं इस खबर पर लगातार हमारी नजर बनी हुई है आप बने रहे हमारे साथ